सो है गाइस आज का जो वीडियो है कुछ इंटरड़क्शन बगड़ा कुछ नहीं है मुझे एक चीज दे के बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा पताने आप लोग को आच्छा लगेगा कि नहीं लगेगा बद हां मेरी लिए बहुत ज़्यादा एक सुकून सा फील हुआ ए उस शो में हमारे त्रिपुरा के राज पेलेस की नाम जिक्र करिया जा रहा है और फिर नाम ले रहा है कुछ एक कोशन मला की कौन बनेगा करोरपती की तरह कुछ है शायद शो तो वहाँ पे नाम जिक्र किया जा रहा है हमारे त्रिपुरा के राज पेलेस की बारे में तो मुझे परसनली बहुत ज्यादा अच्छा लगा तो इसलिए आप लोग के लिए चोटा सा किलिप यो बना या अगर आप लोगोंने देखा है तो ठीक है अगर नहीं देखा है तो मैं अभी वीडियो दिखा दूँगा मुझे वो देखे बहुत ज़्यादा अच्छा एक सुकून फील हुआ क्योंकि जायतर नेशनल मीडिया नेशनल टेलेविशन शोव पे हमारे नौर्टिस और त्रिपुरा के बारे में जिक्र नहीं किया जाता और वो जहाँ पे जो शोव शायद बहुत सारे लोग देखता है उसका उखाडन महाराजा राधकिषकर माणिया ने किया थॉ वर इस बालए सक्डास बाहराजा राधकिष़र मानिख्या ने किया थॉ और छाजिन बख़ीं यद के ने उप्त्रबक स्म मृक अगरतला बी कोलकाता सी कुछ भिहार या दी गुबनेश्वार अगरतला उनिस सो एक में बना उजियंत पैलेस शाही निवास था बाद में इसका उप्योग विधान सभा भवन के तौर पे किया गया 2011 में इसे म्यूजियम में तब्दील किया गया था और मानिक्य राजवंज ट्रिपूरा के शाही परिवारे और इसी के चलते मैं आपको याद दिला दू मास्टर दीजीन आप जीत गई हैं पचास लाख रुपाई अगर आप ट्रिपूरा से है दिल पर हाथ रहके बस एक बार बहुतना कि आपको यह देखे कैसा लगा जरूर सुकुन मिला होगा तो इसलिए ही मुझे भी सुकुन मिला तो मैंने सूचा कि आप लोगे साथ शेयर करना चाहिए इसलिए मैं चोटा सा वीडियो बना के डाल रहा हूँ, मुझे बहुत ज़्याद अच्छा लगा, और गाइस, अगर आपको पता है, कि इस शो का नाम क्या है, और मैं लगा कि क्या है, मैं तो नहीं देखता तर टीवी, इसलिए मुझे नहीं पता है, अगर आप लोगो पता है, तो कमेंस श्रेक्शन पे पता देना यह जो क्लिप वहाँ पे दिखाए जा रहा है, मैं लगा कि इते कलर्स टीवी शोव पे जो दिखाए जा रहा है, हमारे जो ठीपरा के नाम बोलके, तो आप लोगो कैसा फिल हुआ, वो भी कमेंस श्रेक्शन पे बता देना, मैं सभी का कमेंस तो रीट करता ही करता हूँ, म करती है, हमारे जा करती है, हमें सकती है कर दो आप ऱोगो framework की पर रहा है, हमारे जगे जास, मैं एके उन्मोटे, ज़े रहा है कर रहा है, हमारे ज lleva a हुआ है।